हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास फर्स्ट का लेसन नंबर 15, जो कि एक पोएम है boat sails on the rivers. Boats means नाव, सेल तैरती है, ऑन द रिवर नदियों पर। ओके, तो स्टूडेंट्स इस पोएम के पोइटेस कौन है? क्रिस्टीना रोसेटी। क्रिस्टीना रोसेटी जो है इस पोएम की पोइटेस है और इस पोएम में पोइटेस है डिस्क्राइब करना चाहती है किसको? Beauty of the rainbow, rainbow की, इंद्रधनुष की ब्यूटी को डिस्क्राइब करना चाहती है। और इस पोएम के थ्रू पोइटेस ये भी आपको बताना चाहती है कि जो मैन मेड थिंग्स होती हैं और जो नेचर ने हमें प्रोवाइड की हैं वो इन दोनों में काफ़ी डिफरेंस है। वो क्या डिफरेंस है कि जो नेचर ने हमें प्रोवाइड की है ब्यूटी, वो मैन मेड थिंग्स से कहीं ज़्यादा खूबसूरत होती हैं। ओके, तो चलिए स्टूडेंट Poem स्टार्ट करते हैं। लेकिन Poem स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। आपकी स्क्रीन पर जो रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है उसे प्रेस करें, साथ में बेल आइकन दबाएं। इसका बेनिफिट ये होगा कि जैसे ही मैं न्यू वीडियो अपलोड करती हूँ तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Boat sails on the rivers and ship sails on the seas, but clouds that sails across the sky are far prettier than these. इसमें पोइटेस कहती है कि जो बोट्स हैं, नाव, सेल, सेल मीन्स तैरती हैं, किस पर? ऑन द रिवर्स, नाव नदियों में तैरती हैं। And ship sails on the sea, और शिप्स जो होते हैं, जहाज जो होते हैं, वो किस में तैरते हैं? समुद्र में। पोइटेस कहती है कि शिप्स और बोट्स जो हैं, जो रिवर और सीज में जो सेल करते हैं वो बहुत खूबसूरत लगते हैं, लेकिन जो क्लाउड्स हैं आसमान में, जो स्काई में जो तैरते हैं, क्लाउड्स तैरते हुए इन बोट्स और शिप से भी कहीं ज्यादा सुंदर लगते हैं। Are far prettier than this, इनसे कहीं ज्यादा सुंदर लगते हैं क्या? जो आसमान में तैरते हुए क्लाउड्स होते हैं। तो यहाँ देखिए डिफरेंस क्या है, मैन, ये जो बोट्स थी और शिप्स थी ये मैन मेड है। पोएटेस कहती है मैन मेड थिंग्स तो खूबसूरत लगती है, लेकिन जो नेचर ने दी है वो उनसे भी कहीं ज्यादा खूबसूरत है। There are bridges on the river as pretty as you please. तो पोइटेस कहती है कि नदियों पर जो पुल बने होते हैं वो जितने as pretty as you please, तो कहते हैं कि वो बहुत सुंदर दिखते हैं और तुम उन्हें देखकर बहुत तुम्हें खुशी भी मिलती है, तुम बहुत ही खुश होते हो। But the bow that bridges heaven, but but means लेकिन, बो बो होता है वैसे धनुष, लेकिन यहाँ बो का मीनिंग किसके आ, क्या लिया जा रहा है? रेनबो। आपको रेनबो का मतलब भी बता दूं कि इसे हम रेनबो क्यों कहते हैं, क्योंकि जो जो रेनबो होता है ये धनुष के आकार का होता है और साथ में ये हमें मोस्टली बारिश के टाइम में हमें दिखाई देता है, तो इसलिए हम इसे रेनबो कहते हैं। ओके, तो पोइटेस कहती है कि जो रेनबो वो जो ब्रिज बनाता है कहाँ पर? हेवन में, स्वर्ग में। स्वर्ग कौन सी जगह है? जहां पर ये माना जाता है कि जहां पर देवता रहते हैं। तो जो बो है, रेनबो जो ब्रिज बनाता है हेवन में, पेड़ों के ऊपर से जो हमें दिखाई देता है, and over top the trees, कहाँ पे बनाता है? पेड़ों के बिल्कुल ऊपर। And builds a roads from the earth to sky, और ऐसा लगता है देख जब वो पेड़ों के ऊपर से हमें रेनबो दिखाई देता है तो हमें ऐसा लगता है कि मानो जैसे कि धरती से लेकर आसमान तक किसी ने पुल बना दिया हो, धरती से आसमान तक एक पुल बना हुआ हो। तो ये जो पुल है, नेचर ने जो पुल बनाया है, ये पुल कहीं रे जो मैन मेड पुल है उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत है। और रेनबो जब दिखाई देता है तो देखिए, आपने देखा है तो आपको कितनी खुशी मिलती है, जैसे कि पूरे प्रकृति ने कलर बिखेर दिए हों। तो स्टूडेंट्स, ये हुई आपकी poem boat sails on the river. I hope आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अब हम देखते हैं इसका, इसके वर्ड मीनिंग। स्टूडेंट्स, यहाँ नीचे कुछ वर्ड मीनिंग दिए गए हैं आपको, हम ये भी देख लेते हैं थोड़ा। सेल, सेल मीन्स क्या होता है? To move across the surface of a sea, river और लेक। किसी देखिए समुद्र, नदी या झील की जो सतह होती है, ऊपरी सतह, उसके ऊपर कोई भी चीज जब फ्लोट करती है, तैरती है, इट मीन्स तैरती है। प्रीटियर, प्रीटियर मीन्स होता है मोर ब्यूटीफुल, खूबसूरत। बो, बो मीन्स होता है रेनबो। देखिए यहाँ वैसे तो बो का मीनिंग क्या होता है? धनुष, लेकिन इस पोएम में बो का मीनिंग लिया गया है रेनबो, इंद्रधनुष लिया गया है। ब्रिज, ब्रिज मीन्स होता है रोड, रेलवेज और path that goes over a river और अनदर रोड। जब कोई भी नदी, किसी भी नदी के ऊपर या किसी जैसे रेलवे लाइन के ऊपर या फिर किसी रास्ते के ऊपर जब पुल बनाया जाता है, ऊपर से उसके क्रॉस करने के लिए, सड़क से एक एक साइड से दूसरी साइड जाने के लिए एक पुल बनाया जाता है, उसे ब्रिज बोला जाता है। इट मीन्स पुल। हेवन, हेवन होता है the place where God is believe to live, ऐसी जगह है जहां ये माना जाता है कि वहां पर देवताओं का वास होता है। इट मीन्स स्वर्ग। तो स्टूडेंट्स, ये हुई आपके वर्ड मीनिंग। अब हम देखते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट, कंप्रीहेंशन। कंप्रीहेंशन में स्टूडेंट्स आपको देखिए पार्ट ए में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसमें से एक ऑप्शन राइट है, आपको राइट ऑप्शन पर टिक करना है। फर्स्ट सेंटेंस देखिए, Boats sail on the river. Boat sail करती हैं, तैरती हैं। अब बोट्स जो होती हैं वो छोटी होती हैं साइज में, है ना। तो ये बोट सेल करेंगी माउंटेन पर। देखो माउंटेन पे तो कोई बोट सेल करती नहीं, रिवर्स में करती है, देखो ट्री पर भी नहीं करती, तो कहाँ करती है बोट सेल्स? रिवर्स, है ना। Boat sails on the rivers. A ship sails on the, ship जो होती है, जो पानी में चलने वाले जहाज होते हैं उसे बोलते हैं शिप, वो सेल करते हैं। तो वो कहाँ करेंगे? देखो रिवर में तो करेंगे नहीं। शिप कभी देखा आपने रिवर में चलते हुए? बहुत बड़े बड़े, जो बहुत बड़े साइज में होते हैं, बिग साइज में होते हैं, है ना। तो इसमें रिवर तो ऑप्शन नहीं होगा। ट्रीज पर तो कभी कोई सेल कुछ कर नहीं सकता, है ना। तो कहाँ होगा? सीज में, समुद्र में, ठीक है। नेक्स्ट है B part, tick for the right and cross for the wrong statement. जो स्टेटमेंट सही है उसके लिए टिक करना है और जो स्टेटमेंट रॉन्ग है उसके लिए क्रॉस लगाना है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए, boats sail on the rivers. Boat sail करती हैं किस पर? रिवर्स पर। तो बिल्कुल सही है, बोट्स रिवर में ही सेल करती है ना। This statement is right. Second देखो, ships sails on the trees. Ships जो है वो ट्रीज पर uh, जो है सेल करती हैं, ट्रीज पेड़ों पर। तो स्टेटमेंट रॉन्ग है। ओके, नेक्स्ट थर्ड देखिए, there are bridges on the roads. क्या ब्रिज बने हुए हैं रोड पर? Poem में क्या बताया गया कि रोड के ऊपर ब्रिज बने हैं, तो स्टेटमेंट स्टूडेंट्स रॉन्ग है। Poem में बताया गया है कि जो ब्रिजेस हैं वो रिवर के ऊपर बने हुए हैं, ना कि रोड्स के ऊपर, है ना। तो स्टेटमेंट फॉल्स है। नेक्स्ट देखिए, but clouds are prettier than the boats and ships. लेकिन जो क्लाउड्स हैं वो प्रीटियर हैं, सुंदर हैं। देन मतलब देन का यूज है कंपैरिजन के लिए हम करते हैं। बोट्स एंड शिप्स, जो क्लाउड्स है वो बोट्स और शिप्स से ज्यादा प्रीटियर है, ये स्टेटमेंट राइट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। नेक्स्ट पार्ट है फिलिंग द ब्लैंक्स। यहाँ आपको बॉक्स में कुछ ऑप्शन दे रखे हैं और राइट ऑप्शन चूज करके आपको इसमें फिल करना है इन गैप्स में। ओके, तो पहले मीनिंग जान लेते हैं। शिप्स मीनिंग जहाज, जो पानी में चलते हैं, बड़े बड़े जहाज होते हैं। क्लाउड्स बादल, स्काई आसमान, ब्रिज, ब्रिज मीन्स जो रोड्स के ऊपर से और रिवर्स के ऊपर से जो पुल बने होते हैं, ब्रिजेस मीन्स पुल। ओके, तो देखिए फर्स्ट सेंटेंस में क्या होगा, the cloud sail across the, cloud जो होते हैं सेल करते हैं, कहाँ सेल करते हैं बादल? स्काई में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, there are dash on the river. Poem में क्या बताया गया है कि ऑन द रिवर, नदी के ऊपर क्या बने हुए हैं? ब्रिजेस, पुल, ठीक है, ब्रिज बने हुए हैं, bridge on the river. Third देखिए, and dash sail on the seas. Seas means होता है समुद्र में, सागरों में। तो सागरों में क्या सेल करते हैं? शिप्स।
नंबर फोर देखिए, but dash are prettier than these. लेकिन इन सबसे आपको Poem में क्या बताया गया है, सबसे प्रीटियर क्या थे? बोट और शिप से प्रीटियर क्या बताए थे? क्लाउड्स, है ना। तो but clouds are prettier than these, इन सबसे क्लाउड्स ज्यादा सुंदर हैं। तो चलिए नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। D, answer the following questions. आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए, उनके आपको आंसर राइट करने हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, according to the poetess, poetess के अकॉर्डिंग क्या है कि व्हाट इज मोर ब्यूटीफुल, क्या सबसे ज्यादा सुंदर है? The boats and ships that sail on the river और एंड सीज, कि जो बोट्स और शिप्स हैं जो रिवर और जो है सागरों में, नदियों और सागरों में तैरती हैं वो शिप्स और बोट, या फिर clouds that sail across the sky, या फिर क्लाउड सुंदर हैं जो बादलों में तैरते हैं। ठीक है, दोनों का बताना है कि यानी कि क्लाउड सुंदर लग रहे हैं जो बादलों में तैरते हैं, या फिर बोट्स और शिप्स सुंदर लग रही हैं जो रिवर्स और सीज में तैरती हैं। ठीक है, तो Poem में किसको ब्यूटीफुल बताया गया है? The clouds that sail across the sky are more beautiful, कि जो क्लाउड्स हैं जो सेल करते हैं आसमान में वो ज्यादा सुंदर हैं। ठीक है, नेक्स्ट है second, which bridge is the poetess talking about in the in the in line seven of the poem. Which bridge, कौन सा ब्रिज, विच मीन्स कौन सा, ब्रिज मीन्स पुल, is the poetess talking, poetess बात कर रही है, अबाउट बारे में, in the seven, in the line seven, seven number line में ऑफ द Poem, Poem में। ठीक है, जो Poem में लाइन नंबर सेवन लाइन दे रखी है उसमें पोएट से, पोएटेस है किस ब्रिज के बारे में बात कर रही है। तो आंसर देखिए, the poetess is talking about the rainbow, rainbow के बारे में। ओके, नेक्स्ट नंबर थर्ड देखिए, हु कंपोज्ड दिस Poem, ये जो Poem है किसने कंपोज की है, किसके द्वारा रचित है, कंपोज मतलब रचित है। ठीक है, आंसर देखिए कौन है इसकी poetess, Christina Rossetti compose this poem. Okay, next part है ग्रामर वर्कशॉप, और ग्रामर वर्कशॉप में आपको दिए गए हैं आर्टिकल्स। आर्टिकल्स में use of a and an, a का यूज कहाँ होता है और एन का यूज कहाँ होता है। स्टूडेंट्स, ए का यूज और एन का यूज, देखो एन तो वहाँ लगेगा जहाँ फिलअप के बाद वाला जो वर्ड होता है, देखिए फिलअप के जस्ट बाद वाला जो वर्ड है, अगर उसका अगर हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं, उसका जो साउंड है वो स्वर से स्टार्ट हो रहा है। स्वर यू नो हिंदी वर्णमाला में जो स्वर होते हैं ए, आ, इ, ई, उ, ऊ, है ना, ऐसे लेके एह तक के जो स्वर होते हैं, अगर उनका प्रोनाउंसिएशन इस स्वर से स्टार्ट हो तो वहां पर एन लगेगा, और अगर उनका प्रोनाउंसिएशन फिलअप के बाद वाले वर्ड का जो प्रोनाउंसिएशन है व्यंजन से स्टार्ट हो तो वहां पर व्यंजन यानी कि क ख ग घ घ है, ठीक है, तो उनसे स्टार्ट हो तो वहां पर ए लगेगा। तो चलिए एक बार कर लेते हैं, इसकी एग्जाम्पल देख लेते हैं। डैश बैग, अब देखिए इसका जो प्रोनाउंसिएशन है क्या हो रहा है, बैग, ब साउंड से स्टार्ट हो रहा है ना, बैग, बै से स्टार्ट हो रहा है, और बै क्या है, व्यंजन है, तो यहाँ पे क्या लगेगा, ए बैग। डैश एलिफेंट, तो एलिफेंट इसका प्रोनाउंसिएशन क्या, एलिफेंट, ए से स्टार्ट होता है और ए क्या है, स्वर, तो यहाँ पे क्या लगेगा, एन। स्वर, अगर स्वर का साउंड हो तो वहां पर एन लगाना होता है और व्यंजन का साउंड दे तो वहां पर ए लगेगा। Dash ink pot, ink pot, E, ये ई साउंड से यानी कि स्वर से स्टार्ट हो रहा है तो यहाँ पर एन आएगा। डैश बॉक्स, बॉक्स, ब, ब क्या है, व्यंजन है और व्यंजन से स्टार्ट हो रहा है तो ए लगेगा। ओके, यहाँ आपको देखिए कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। डैश बुक, बुक क्या है, ब, ब से स्टार्ट हो रहा है तो ए बुक। डैश पेन, प से स्टार्ट हो रहा है तो ए यानी कि व्यंजन है तो a pen. Dash old man, old, O, तो ओ क्या है, स्वर है, स्वर से स्टार्ट हो रहा है तो an, an old man. Dash umbrella, तो अम्ब्रेला, अमरेला, अ, अ यानी कि स्वर है तो एन लगेगा, an umbrella. Dash cat, कै, कै कैसे स्टार्ट हो रहा है, क्या व्यंजन है तो ए कैट। डैश एग, इस तरह से एन एग। तो स्टूडेंट्स ये हुए आपके आर्टिकल्स। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे यूज ऑफ ए और एन। ठीक है, मैं एक बार फिर से बता दूं, अगर फिलअप के बाद वाला जो वर्ड है स्वर से स्टार्ट हो तो वहां पर एन लगेगा, और यदि वो व्यंजन से स्टार्ट है तो वहां पर ए लगेगा। क्लियर? तो चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट है क्रिएटिव राइटिंग। क्रिएटिव राइटिंग में देखिए क्या है, look the look at the pictures and the filling the blanks with correct word from the box. Picture देखना है, पिक्चर के अकॉर्डिंग ये जो फिलअप्स दे रखे हैं इन हेल्प बॉक्स की हेल्प से आपको इन वर्ड्स को इसमें फिल करना है। ठीक है, ईयर्स यू नो कान, हैंड्स हाथ, प्लेट, प्लेट खाने वाली प्लेट होती है जो, प्रेशर कुकर जिसमें हम खाना बनाते हैं, दिस वन। टीना, यहाँ किसी गर्ल का नेम है। मम्मा, मदर का, मदर को बोल रही है यहाँ पे मम्मा, फूड खाना, ठीक है। डैश इज कुकिंग फूड, यहाँ पिक्चर देखिए, picture number 1, दिस वन, ओके। यहाँ मम-, यहाँ कौन खाना बना रही है? मम्मा बना रही है ना, तो मम्मा इज कुकिंग फूड, ठीक है, मम्मा खाना बना रही है। डैश इज स्टैंडिंग, स्टैंडिंग होता है खड़े हुए हैं, कौन? क्लोज, पास में, टू हर। अब इस मम्मा के पास में कौन खड़ा है? अब यहाँ पे कौन खड़ा होगा? टीना, ठीक है। Tina is standing close to her, Tina उनके पास खड़ी हुई है। डैश गिव्स विसल, विसल कौन दे रहा है? यहाँ पर देखो पिक्चर में देखिए कौन विसल दे रहा है? Pressure cooker. The pressure cooker gives whistle, okay. Number 4 देखिए, Tina puts her hands, puts मतलब रखे हुए हैं, हर मीन्स अपने हैंड्स, अपने हैंड्स कहाँ रखे हुए पिक्चर में देखो, ईयर्स पर रखे हैं ना, तो यहाँ क्या आएगा? Tina puts her hands on her ears, ठीक है। मम्मा सेज, मम्मा कहती है, टीना गो, टीना जाओ, एंड वॉश योर, और वॉश करो। पिक्चर में देखो क्या लग रहा है आपको, wash your hands, okay. Number 6, then bring your, तब लाओ, ब्रिंग मीन्स होता है लाना, योर अपनी, क्या लेके आओ, एक प्लेट, तब अपनी एक प्लेट लाओ। द डैश इज रेडी, अब यहाँ पे क्या रेडी है, आपको क्या दिख रहा है? फूड, तो क्या होगा? द फूड इज रेडी। तो स्टूडेंट्स ये हुआ हमारा lesson number 15, the boat sails on the river. I hope आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेसन के साथ। Thank you.